हालो बच्चों कैसे हो आप सभी बेच से सेकेंड एर के अंदर हमने स्टार्ट कर रखा था अल्कोहल्स चैप्टर को जिसमें कर रही थी बच्चों कामिकल पॉपरिटीज इसके अंदर हमने कर लिया था रियाक्शन इंवालविंग क्लीविज ओफ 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 ओएच बॉंड और रियाक्शन को हम कवर कर चुके हैं प्रीविज वीडियो के अंदर नेक्स्ट रहां करेंगे रियाक्शन इंवालविंग क्लीविज ओफ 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 बॉइच बॉंड जहां पर अलकाईल ग्रुप का जो कार्बन है वो उसकी साथ जो बॉंड है हमारा हाइड्र का जो ओक्सिजन होगा वो इनके बीच का जो बॉंड है बच ओ बॉंड होगा ठीक है तो रियाक्शन इंवालविंग यह वाला बॉंड जो है यह बॉख होगा COH मतलब Alkyl group का जो एक carbon है इसके साथ जो bond बनाया जा रहा है Hydroxyl group के साथ Hydroxyl group का जो oxygen है वो यही जो bond है बच्चो यह क्या होगा यहाँ पर break होगा तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं order reactivity का order of reactivity of alcohol to अगर हम देखते हैं reactivity यहाँ पर alcohols की तो सबसे ज़्यादा होती है tertiary की then secondary and then primary सबसे ज़्यादा यहाँ पर tertiary की क्यों है ऐसा क्यों है रीजन क्या है इसका तो देखिए इसको मैं explain कर सकते हैं बच्चो जो alkyl group है उनका जो plus effect होता है ठीक है alkyl group के plus effect की basis पर हम इसको explain कर सकते हैं तो देखिए primary में किस तरीके से होता है एक r group होता है एक r group है primary में इसके बाद secondary में दो r group होती है इसके बाद tertiary में 3 इस तरह किसे होता है यहाँ पर देखिए एक r group यहाँ पर 2 और यहाँ पर कितने है 3 तो यहाँ पर tertiary के gase में सबसे जादा r group है यह primary alcohol है यह secondary alcohol है और यह tertiary alcohol है यहाँ पर हमने बोला है जो reactivity यह alcohols की जो reaction involved करेंगी CuH bond की cleavage को वहाँ पर सबसे जादा किसकी होगी tertiary alcohols की then secondary and then primary alcohols की तो इसे हम explain कैसे करेंगी यह जो alkyl group है इसकी inductive effect के basis पर इनका कैसा effect होता है बच्चो plus i effect होता है plus i effect कैसा effect है plus i effect मतलब electron को यह donate करेंगी electron donating effect इनका होता है electron donating electron देते हैं electron donating होते हैं ठीक है यहाँ पर अब देखिए एक R group electron देगा primary की case में secondary में देखिए दो R group electrons देगे tertiary की case में ऐसे तीन R group यहाँ पर क्या है electrons को देगे तो सबसे ज़ादा electrons यहाँ पर देए जा रहे हैं तो जितनी ज़ादा electrons देए जाएंगे अब क्या होगा और यहाँ पर ओण है आपर क्या हो जाएंगग उर्बहरा बीज़ाण देखिए पोछलेव सर्फ आज़िगा यहां पर क्या हो जाएगा बैप्तलमigmat हो जाएंग और भी जादा पुर्द होजाएंगा लेक्वेत इसना फोंटिव झाल की पर क्या हो जाएंग मतलब, easily break हो जाएगा और reaction होगी ठीक है, तो सबसे बड़िया reactivity किसकी होगी, यहाँ पे alcohols की case में tertiary की, then secondary and then primary, कैसे explain किया हमने इसको, on the basis of plus eye effect of alkyl group, सबसे जादा alkyl group कहाँ पर है, tertiary की case में तो इसलिए सबसे जादा reactivity किसकी हो halides, reaction with hydrogen halides so, जब reaction होती है बच्चो alcohols की, hydrogen halides के साथ में, तो यहाँ पर फॉर्म करती है, alkyl halides और साथ में water, ठीक है so, जब alcohols की reaction होगी, when alcohols react with hydrogen halides hydrogen halides की साथ, जब reaction होगी, alcohols की क्या फॉर्म करेंगी बच्चो वो, alkyl halides और साथ में water, with hydrogen halides to form alkyl halides alkyl halides and water clear हो गया, alcohols react करेंगी, hydrogen halides के साथ में, फॉर्म करेंगी, alkyl halides and water को, तो यहां पी जब हम बच्चो reactivity देखते हैं, order of reactivity देखते हैं, hydrogen halides का तो सबसे ज़्यादा होता है, HI का, उसकी बाद HBR, then हमाया HCL, ऐसा क्यों है, because यहां पी जो I negative है, बच्चो बहुत बढ़ी है, nucleophile है, better nucleophile है, हमारी BR negative से, और BR negative जो nucleophile है, वो better है than CL negative से, so order of reactivity, order of reactivity of hydrogen halides, order of reactivity of hydrogen halides, क्या हो जाएगा, HC, HI की सबसे ज़्यादा, then HBR, and then HCL, ठीक है, इस तरीके से हमारा order हो जाएगा, क्यों है ऐसा order, because I negative जो है, वो हमारा better nucleophile है, better nucleophile than BR negative, और BR negative जो nucleophile है, वो better है than CL negative, और order of reactivity of alcohol, सो हमें पता ही है, order of reactivity of alcohol, क्या होगा, tertiary की सबसे ज़्यादा, then secondary, and then primary, योडर होता है मारा, सबसे ज़्यादा tertiary, then secondary, and then primary, तो यहाँ पर हम reaction करेंगी, alcohols की, HCL के साथ में, HBR के साथ में, HI के साथ में, so first करते हैं, alcohols की reaction, HCL के साथ में, so first हम करते हैं, बच्चो, HCL के साथ में, with HCL, HCL के साथ में, यहाँ पर हम reaction करेंगी, alcohols की तो यहाँ पर हमारी पास alcohols के बच्चो तीन तरीके के हैं कि primary alcohol, secondary alcohol and tertiary alcohol तो देखिए tertiary जो alcohol है उसकी reactivity सबसे ज़ादा है तो tertiary alcohol में हमें यापर catalyst की जरूरत नहीं पड़ेगी ठीक है without catalyst ही हमारी reaction हो जाएगी alcohol react कर जाएगा एचल के साथ में जबकि primary और secondary की जो reactivity है बच्चो वो कम होती है लो reactivity की वज़े से primary secondary alcohols में हम use करते है catalyst का basically यहाँ पर हम use करते हैं lowest acid जो हमारी catalyst है that is anhydrous zinc chloride ठीक है anhydrous ZnCl2 का यहाँ पर हम use करेंगे तो देखिए primary alcohol में reaction किस तरीक से होगी CH3 CH2 OH नाम क्या हो जाएगा इसका myth eth OH है ethane all ठीक है और साथ में reaction किस के साथ होगी HCl के साथ में HCl gas यहाँ पर हम use करेंगे और anhydrous ZnCl2 और साथ में यहाँ पर heat करेंगे तो यहाँ पर primary secondary case में बच्चो इनकी low reactivity होने की वज़े से यहाँ पर हम क्या करेंगे use करेंगे catalyst का इसके बाद क्या form हो जाएगा यहाँ पर देखिए HCl है तो इस तरीक से combine कर जाएगे और यहाँ पर CH3 CH2 CL attach हो जाएगा तो क्या form हो जाएगा CH3 CH2 CL plus water तो क्या form हो जाए बच्चो इहाँ पर? chloroethene, क्या नम होता है इसका? chloroethene chloroethene समझ में आगया यहाँ तक, simple है बिलकुल क्या किया? alcohol हम नहीं लिया इसकी reaction किस के साथ? HCl gas के साथ low reactivity है तो catalyst के ज़र्ट पड़ेगी Enhydra ZNCl2 heat करेंगे, क्या form हो गया? chloroethene, that is alkyl halide plus water तो इता primary alcohol की case में next हम डिखते है, secondary CH3 CH3 CH3H और OH तो इता secondary alcohol है, नाम क्या हो जाग इसका? दिखू, 1, 2, 3 second position पर OH है, तो myth, it prop propane to all propane 2 all, यह हो जाएगा और reaction होगी, HCl gas के साथ में और catalyst लेंगे Enhydra ZNCl2 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? leaches हमारी combine कर जाएगी water foam हो जाएगा और Cl यहाँ पर यहाँ पर H water तो यही form हो जाएगा, ठीक है? यहाँ पर Cl attach हो गया, तो नाम क्या हो जाएगा? इसका दिखो second position पर क्या है? हमारा chlorine है तो 2 chloromyth propane 2 chloropropane हो जाएगा next हम देखते हैं, टर्श्री की केस में देखो टर्श्री में CS3C OH नाम क्या हो जाएगा? इसका दिखो 1, 2, 3, second position पर methyl है, तो 2 methyl 2 methyl और methyl propane 2 all और reaction होगी, concentrated HCl के साथ में अब और room temperature पर हो जाएगी reaction room temperature पर हमारी reaction हो जाएगी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? sorry, यहाँ से नहीं यहाँ से water foam हो जाएगा और Cl यहाँ पर attach हो जाएगा easy है CH3 और Cl प्लस water तो यहाँ पर हो जाएगा और प्लस में water form हो जाएगा नाम क्या हो जाएगा इसका? one, two, three two, two पे अब दिखो methyl है and chloro है तो अलफा बेट में पहले कोन आता है? C आता है तो chloro पहले आ जाएगा two chloro two methyl methyl that is propene क्या नाम हो गया? two chloro two methyl propene समझ में आया बच्चू? primary alcohol secondary की साथ में, tertiary की साथ में जो primary secondary की यह जो reaction होती है इसे में groves method बोलते है so note डाल ली नाप यह ठीक है the reactions of primary and secondary alcohol in the with HCl gas in the presence of anhydrous ZnCl2 is called grooves method क्या बोलेंगे बच्चो हमें तो क्या हो गया बच्चो? जो reactions होंगी primary secondary alcohol की HCl gas के साथ में anhydrous ZnCl2 की presence में क्या बोल देंगे grooves method तो याद रखेंगे इस्टीज को भी आप तो देख लिए बच्चो प्राइमरी, secondary and tertiary alcohols में जब रियाक्चन होती है alcohol के HCl के साथ में तो किस तरीके से हमारी products form होते हैं ठीके? next time हम करते हैं HBR के साथ में next बच्चो HBR के साथ में with HBR तो जब रियाक्शन होती है alcohols की HBR के साथ में यहाँ पर क्या प्रेड्यूस होगा बच्चो? alkyl halide से obviously यहाँ पर foam होगा plus water foam होगा यहाँ पर देखिए जब HBR के साथ reaction होती है जस तरीके से हमारी HCL में हुई थी primary alcohols की case में यहाँ पर भी हमें small amount में catalyst के ज़रूरत पड़ेगी in case of primary alcohol ठीके? जब हम बात करेंगी primary alcohol की तो यहाँ पर हमें किस चीज की requirement पड़ेगी small amount में यहाँ पर हमें requirement पड़ेगी catalyst के यहाँ पर हम catalyst किस को लेंगी concentrated H2SO4 को किसको हम यहाँ पर लेंगी concentrated H2SO4 को लेंगी small amount में हम लेंगी as a catalyst इसको muse करेंगी but in case of secondary and tertiary alcohols यहाँ पर हमें catalyst की requirement नहीं है यहाँ पर जब reaction होती है concentrated H2SO4 की साथ में बचो secondary और tertiary वहाँ पर dehydration process हो जाती है क्या होती है dehydration and dehydration होगी तो यहाँ पर क्या form हो जाएगी alkenes इसलिए यहाँ पर क्या form हो जाते है alkenes form हो जाते है तो यहाँ पर secondary and tertiary case में no requirement of catalyst तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अगर यहाँ पर concentrated H2SO4 का में यूस करेंगी तो dehydration हो जाएगी किसका में यूस करेंगी concentrated H2SO4 का तो यहाँ पर dehydration हो जाएगी और form करेंगी वो alkynes तो देखते है primary alcohol की case में यहाँ पर हमनी लिए CH3CH2OH नाम क्या हो जाएगा इसका it's in all ठीक है reaction किस के साथ करवाएंगी HBR के साथ में HBR water और CS3, CS2 BR form हो जाएगा अब यहाँ पर हम क्या लेंगे बच्चों यहाँ पर हम लेंगी concentrated H2SO4 की few drops कुछ drops कम यहाँ पर use करेंगी concentrated H2SO4 की साथ में reflux करेंगे और यहाँ पर क्या फोम हो जाएंगे Bromoethane CH3, CH2 BR plus water नाम क्या हो जाएगा इसका Bromoethane तो जब reaction होगी HBR के साथ में concentrated H2SO4 का as a catalyst हम यहाँ पर लेंगे few drops reflux करेंगे तो फोम हो जाएंगे Bromoethane plus water next time हम देखते हैं reaction HI के साथ में next time बच्चो HI के साथ में with HI तो देखें बच्चो जब alcohols को reflux किया जाता है HI के साथ में तो यहाँ पर produce होते हैं हमारी alkyl iodides तो देखें यहाँ पर for example हम लेती हैं CS3OH क्या नाम हो जाएगे इसका methane all क्या करेंगे हम alcohol को reflux करेंगे alcohol को reflux करेंगे with hydrogen iodide यहाँ पर हम HI लेंगे reflux तो यहाँ पर क्या form हो जाएगा water और प्लस में CH3I तो यहाँ पर CH3I और प्लस में water नाम क्या जाएगे इसका iodomethane iodomethane तो alcohol को जब reflux किया जाएगा with HI तो क्या form होंगे बच्चो वहाँ पर alkyl iodides वहाँ पर form हो जाएगे और अगर हम alcohols को लेंगे बच्चो alcohol को लिया है और यहाँ पर हम HI के साथ में reaction करवाते हैं बट यहाँ पर अगर हम red phosphorus ले लेते हैं यहाँ पर हम heat करेंगे HI के साथ में और साथ में किनकी presence में red phosphorus की presence में तो यहाँ पर reduction हो जाता है बच्चो और form हो जाते हैं alkane तो देखें किस तरीके से CH3 OH methane nol यहाँ पर हम लेंगे HI और साथ में red phosphorus पर हम लेंगे red phosphorus 423 calvin तो alcohols को heat करेंगे हम with HI in the presence of red phosphorus तो क्या form हो जाएंगे आपर CH4 ठीक है, reduction हो जाएगे आपर 2HI हम ले लेंगे reduction हो जाएगा और plus में H2O and plus I2 ठीक है बच्चो तो यहाँ पर reduction हो जाएगा और alkyne फॉर्म होंगे तो क्या नाम हो जाएगा इसका methane methane समझ में आगया तो जब alcohol लेंगे reflux करेंगे HI के साथ में तो form होंगे यहाँ पर alkyl iodides बट अगर हम यहाँ पर लेते हैं तो आज की क्लास में बच्चो हमने कवर किया है reaction involving cleavage of C-O-H bond के अंदर first जो हमारी reaction है उसको reaction with hydrogen halides ठीक है alcohol की reaction hydrogen halides के साथ में किस तरीके से होगी क्या यहाँ पर products form होंगी तो उस इसको आज हमने क्लास में cover किया है तो आज किस वीडियो में हम इतना ही करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आपको कोई भी doubt आए तो आप comment box में comment करना